दर्शकों के फेवरेट किरदार आखिरकार एक के बाद एक क्यों तारक मेहता का उल्टा चश्मा शो छोड़कर जा रहे हैं? चलिए आइए इस पर बात करते हैं। आखिरकार खुद आसित कुमार मोदी ने क्या कहा है। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि तारक मेहता का उल्टा चश्मा से जैसे ही तारक मेहता यानी कि शैलेश लोढ़ा की एग्जिट हुई है, उसके बाद ये शो लगातार सुर्खियों में बना हुआ है और साथ ही कभी ना आ, सुलझने वाली ये गुत्थी के Disha Vakani की वापसी होगी या फिर नहीं होगी। तो इन सारी चीजों पर अब आसित कुमार मोदी का बयान आया है। उन्होंने कहा है कि आ, मैं किसी पर इल्जाम नहीं लगा रहा हूं, मैं कई बार उन लोगों की जरूरतें शायद पूरी नहीं कर पाता हूं और लाइफ में बदलाव भी बहुत जरूरी होता है और हमें इस बदलाव को पॉजिटिव तरीके से शो से अलविदा कह रहे लोगों को शुभकामनाएं और आशीर्वाद देना चाहिए। मतलब इस बदलाव को पॉजिटिव तरीके से लेना चाहिए। और यहाँ पर आगे उन्होंने Disha Vakani की वापसी पर भी बात की है। उन्होंने कहा है कि पुरानी दयाबेन यानी कि Disha Vakani जो है, उन्होंने उनका काफी इंतजार किया है। कोरोना काल में भी उनका काफी इंतजार किया गया है, लेकिन उन्होंने कहा है कि उनकी शो में वापसी एक चमत्कार जैसा ही होगा, क्योंकि आज तक भी लोग उस किरदार से उबर नहीं पाए हैं, लोग किसी और को देख ही नहीं सकते दयाबेन की जगह पे। एंड ये सच भी है दोस्तों, उस किरदार में कोई फिलहाल तो फिट नहीं बैठ रहा। पांच साल हो गए हैं दयाबेन को शो से गए, लेकिन आसित कुमार मोदी अभी भी इंतजार कर रहे हैं कि शायद वो वापस आएंगी। और जो जो भी स्टार जो है ये शो छोड़कर जा रहे हैं, कहीं ना कहीं आसित कुमार मोदी इससे बौखलाए हुए तो हैं ही, शो की टीआरपी भी कम हो रही है। आप सभी को क्या है कहना, कमेंट्स में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।